Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number 21। A well is dug 20 metre deep. तो एक वेल को डग किया जा रहा है 20 मीटर, ये डीप है, गहरा है, मतलब यही इसकी हाइट हो गई। And it has a diameter of 7 metre. तो 7 मीटर उसका क्या है, डायमीटर है। ये पूरा जो लेंथ है वो कितना है, 7 metre. The earth which is so dug out, तो जो अर्थ इसमें से डग होकर के, मतलब खोद करके जो बाहर निकाली जा रही है, इज स्प्रेड आउट, उसे फैला दिया जा रहा है ऑन अ rectangular प्लाट, एक rectangular प्लाट के ऊपर। तो ये मान लीजिए rectangular प्लाट है ये, और इसका लेंथ दे दिया है 22 मीटर, मतलब कि ये दे दिया 22 मीटर। इस rectangular प्लाट के ऊपर जो है इसको हम इस मिट्टी को बिछा दे रहे हैं ऊपर, मतलब फैला दे रहे हैं। और इसका लेंथ दे दिया इतना, और 22 मीटर और 14 मीटर क्या है, ब्रॉड है, मतलब इतना ब्रेथ दे दिया है 14 मीटर, ठीक है, ये ब्रेथ दे दिया। अब कह रहा है कि इस लेंथ और ब्रेथ पर यदि हम ऊपर रखेंगे तो इसका कुछ हाइट बढ़ जाएगा, है कि नहीं, बिल्कुल बढ़ेगा। तो जितना हाइट ये ऊंचा हो जाएगा, मतलब ये वाली जो एच जो हाइट है वो आपको ये एच हाइट फाइंड करनी है। तो कह रहा है कि what is the height of the platform so formed, तो जो प्लेटफॉर्म बनेगा यहाँ पर हाइट बढ़ जाएगी, वही हाइट कितना बढ़ेगी ये पूछ रहा है, ठीक है। इसमें से हम मिट्टी क्या कर रहे हैं, खोद करके बाहर निकाल करके निकाल करके यहाँ रख रहे हैं, ठीक है। तो रखने के कारण यहाँ पर फैल जाएगा ये बिल्कुल, और ये एक बना लेगा फाउंडेशन, मतलब प्लेटफॉर्म बना लेगा, और इस प्लेटफॉर्म का हाइट पूछ रहा है, ठीक है। तो क्या तरीका है, हमें यहाँ पर कॉन्सेप्ट यहाँ पर समझना ये है, एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, उसी के अनुसार ये लग जाएगा। जितना भी इस वेल से अर्थ बाहर निकलेगा, जितना मतलब कि वॉल्यूम, जितना वॉल्यूम ऑफ अर्थ बाहर निकालेंगे इस वेल से, उतना ही इस प्लेटफॉर्म के ऊपर जितना मतलब मिट्टी यहाँ पर रेज होगा, और उस अर्थ के कारण जो प्लेटफॉर्म रेज होगा जितना हाइट का, उससे जो बना हुआ जो क्यूबाइडल शेप का जो क्यूबाइड बनेगा, ठीक है ना, क्यूबाइडल शेप का एक स्पेस बन जाएगा, और उस क्यूबाइड का जो वॉल्यूम होगा यहाँ पर, वही वॉल्यूम होगा, उतना ही वॉल्यूम होगा जितना इस वेल से अर्थ निकाला जा रहा है। मतलब वेल का वॉल्यूम और इस क्यूबाइड का वॉल्यूम दोनों इक्वल होना चाहिए। तो इसी कंसेप्ट का यूज करते हुए हम क्या करेंगे, एच फाइंड कर लेंगे। यहाँ पे पहले हम सपोज कर लेते हैं, let the height, let the height of the platform be h meter, okay, h meter. तो हम यहाँ पर लिखेंगे since we know that volume of earth spread out on the rectangular plot rectangular plot is equal to volume of the earth dug out from the well. तो ये हम जानते हैं इतना। तो यहाँ से हम क्या करेंगे कि it implies volume of the cuboid, volume of the cuboidal platform, volume of the cuboidal platform is equal to, is equal to a volume of the well, volume of the well, मतलब जो कुएँ का जो वॉल्यूम है वही वॉल्यूम हो जाएगा क्यूबाइडल शेप वाले प्लेटफॉर्म का। तो यहाँ पर क्यूबाइडल शेप का जो प्लेटफॉर्म का जो वॉल्यूम होगा वो हमारा क्यूबाइडल शेप का है, तो लेंथ ब्रेड्थ इंटू हाइट करेंगे, means L into B into H is equal to volume of the well क्या होगा, pi r square H, pi r square H. अब यहाँ से लेंथ ब्रेथ दिया हुआ है क्या, 22 दिया हुआ है लेंथ 22 मीटर इंटू ब्रेथ कितना दिया हुआ है 14 मीटर इंटू हाइट आपको तो फाइंड ही करना है, और पाई की वैल्यू 22 बाई सेवन यूज करेंगे क्योंकि यहाँ पर पाई की वैल्यू कुछ दिया नहीं, तो 22 बाई सेवन अप्रोक्सीमेटली यूज कर लेंगे। आर स्क्वायर की वैल्यू कितना दिया हुआ है, देखिए डायमीटर दिया हुआ है 7 मीटर, यदि डायमीटर 7 मीटर दिया हुआ है तो आर बराबर हो जाएगा seven by two metre, means यहाँ लिखेंगे सेवन बाई टू का होल स्क्वायर इंटू एच। यहाँ पर जो ये वाली हाइट है ना वो हाइट ऑफ दी मतलब कि डीपनेस है, डेप्थ ऑफ दी वेल है, और ये आपका 20 मीटर दिया हुआ है, यहाँ लिखेंगे 20 मीटर। अब इसको सॉल्व कर लेंगे। तो यहाँ पर जो यूनिट है उसको हम हटा देते हैं, केवल हम नंबर्स को यूज करेंगे। तो एच बराबर क्या आएगा, एच बराबर आएगा, देखिए 22 और 14 से डिवाइड कर देंगे इतना में, तो ये पहले सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे होगा 22 बाई सेवन इंटू ये हो जाएगा seven by two into seven by two into twenty, और इसे डिवाइड कर देंगे। एक्चुअली ये दोनों नंबर जो है ना इधर आएँगे तो डिवाइड में चले जाएँगे, मीन्स होल अपान हो जाएगा ये 22 इंटू फोर्टीन। अब यहाँ सॉल्व करते हैं, देखिए सेवन हो जाए सेवन और ये सेवन हो जाए सेवन कट जाएगा यहाँ पर, और टू वन जा टू और यहाँ से कटेगा टू इलेवन जा, और ये टू वन जा टू और ये कटेगा टू टेन जा। अब यहाँ नीचे से ऊपर भी कैंसिल आउट हो सकता है, तो पहले यहाँ पर सॉल्व कर लेते हैं। पहले ऊपर यहाँ मिलेगा आपको इलेवन बचा, यहाँ पर ये इंटू सेवन बचा, into seven into ये हो गया टेन होल अपान ये हो जाएगा ट्वेंटी टू इंटू फोर्टीन। अब देखिए यहाँ पर सेवन वन जा सेवन और सेवन टू जा फोर्टीन और टू वन जा टू और टू फाइव जा टेन और यहाँ पर हो जाएगा इलेवन, इलेवन वन जा इलेवन, इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, ओके। और यहाँ मिल जाएगा आपको five upon five into one into one कितना हो जाएगा, फाइव हो जाएगा, फाइव अपान टू। तो फाइव अपान टू का मतलब हो गया, इसको डिवाइड कर दीजिए तो मिलेगा आपको टू पॉइंट फाइव। तो टू पॉइंट फाइव क्या आएगा, मीटर, क्योंकि सब सारे यूनिट्स जो है यहाँ पर मीटर में यूज किए गए हैं। तो टू पॉइंट फाइव मीटर प्लेटफॉर्म का हाइट होगा। ये जो हाइट जो रेज होगा ना यहाँ से यहाँ तक, ये जो हाइट होगी ये होगी टू पॉइंट फाइव मीटर। और यही पूछा भी है, what is the height of the platform so formed. तो हेंस प्लेटफॉर्म सो formed, मतलब height of the platform so formed is two point five metre and this is your final answer. Thank you so much for watching, bye.